आप सभी लोग को कैसे है आप सभी लोग एक बार फिट से स्वागत था आपका हमारे डाउट सेशन या आपकी जो प्वेरीज हैं उसके रिगार्डिंग और आज की जो पैरी है वो सबसे महत्तुपून के प्वेरीज में से एक है क्योंकि इसमें मैंने और कॉश्चन पिक न और इसको बार-बार आप लोगोंने फिर से नहीं पूछना है कि क्या है कैसा है ठीक है यह जो क्वेरी है या मतलब और दूरी कुर्शन आए हैं इसमें लेकिन मैंने आज एक ही चीज़ पिक किया है वो है आरो ए आरो जो सेकेटरेट और जो UKPSC के लिए आएंगी भरती यानि समिक्षियाधिकारी साहिक समिक्षियाधिकारी यानि रिवियो ओपिसर और असिस्टेंट रिवियो ओपिसर की जो भरती आने वाली है UKPSC के माध्यम से जो आएगी उसकी भरती प्रकिरिया उसके पैटन को लेके उसके सोर्स को लेके उसके स्टेप को लेके उसकी तैयारी को लेके completely 10-12 मिनट का discussion मैं आप लों के लिए करता हूँ और उसके बाद आपको बताता हूँ क्या करना है कैसे करना है ठीक है देखिया बिग्यप्ति कब आएगी पहला किशन है तो देखो अधियाचन गया हुआ है अभी ये government form हो जाएगी नहीं तो उसके बाद hopefully जो UKPSC के माध्यम से पहली भरती आएगी वो आरो यारो की ही आनी चाहिए यानि हम लोग कह सकते कि March and Day अपर एल स्टार्टिंग स्टार्टिंग तक कहीं न गहीं आरो यारो की भरती आपको देखने को मिल सकती है इसकी प्रबल संभाव नहीं है ठीक है नहीं भी आएगी माई के महने तब भी आ देखने को मिल जाएगी तो हम यह नहीं सोच सकते कि यार हम विग्यपती आएगी तो उसकी बाद हम उसकी तैयारी करेंगे तो हमें जब निकालना ही है एक comfort job जो है क्योंकि देहरादून की job है सेकेटरेट की job है ट्रांसफर नहीं होना है फाइब डे वीक है दो दिन आपक भी नहीं होना है तो कई चीज़े हैं फाइदे हैं उसके भी और job भी अच्छी जो profile भी सब अच्छा है तो वह तो बात की बात है वह तो हम फिर करेंगे पहरा चीज है selection लेने को लेकिए procedure क्या है ठीक है देखिए जो उसका कौन उसके form को फिल कर सकता है पहले यह बताता इससे कोई फरक नहीं पढ़ता आपके subject क्या है इससे कोई फरक नहीं पढ़ता आपके पास degree होनी चाहिए graduation की वह आपके लिए काफी है कि आप लोग RO RO के form को फिल कर सकते हैं यानि भर सकते हैं ठीक है पहले क्वैदिया आप ही यह है उम्र भी बता दी 21-22 साल अब दूसरा इसी में कई लोग पुछते हैं सर जो उम्र है जो age है वो कहां से count होगा यानि वो age कहां से counting करेगा कि आपकी age इतनी ले जाएगी तो संभाव है कि 1 July 2021 संभाव यह है कि 1 July 2021 से आपकी कम से कम 21 वर्स मांगेगा जहां तक मैं समझ रहा हूँ ठीक है फिर बात की बात से जो भी होगा अब आता है परिक्षिया जब आप फॉर्म फिल करेंगे आपको मैंने age वगड़ा बता दी है जब फॉर्म फिल करते हैं तो उसमें सबसे पहले होती प्रारभभिक परिक्षिया प्री एक्जाम क्योंकि बहुत से कैंडिडेट होते हैं में से कराना संभाव नहीं होत तो इसके लिए प्रारभिक परिक्षिया प्री एक्जाम कराया जाता है ताकि छटनी हो जाए यानि जितनी पोस्त में उसका लगभग 15 गुना निकालेगा यानि अगर आपकी डेल सो पाथ दोनु जगह आते हैं UKPSC और सच्चिवाले मिलाके उसको 15 से गुना कर दो लगभ लगभग आपकी तीस नंबर की आते हैं यानि मैथ और रिजिनिंग का पोर्शन मिला के तीस उसमें भी ज्यादा जो वेटेज होगा वो रिजिनिंग का होगा लगभग 18 से 20 कुछ परिजिनिंग के कुछ परिशन हलके भुलके मैच से गयाएंगे बहुत हार्ड नहीं आती हाई स्कूल लेबल की कुछ परिशन हाएंगे वो नहीं भी आता है जिसकी मैथ रिजिनिंग कमजोर भी है तो फिर उसके लिए बाकी का जो 120 नंबर का पोर्शन है उसमें उत्राखन प्लस जीएस है यानि उत्राखन प्लस जीएस प्लस आपकी जो तीसरा है मैथ और रिजि एक्जाम में 100 मार्क से आसपा सेफ रहता है इतना में बता रहा हूं 95 से अब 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 जितने भी चातर निकलते हैं UKPAC के प्री एक्जाम में वो लगभग सेफ रहते हैं ठीक है अब वो तो बात की बात है कि कितनी को टॉप जाएगी क्या जाएगी वो बताने की बात नही प्री गेर और श्छाय मेन के अंदर आपका प्री के रिजल्ट के बात में से के एक्जाम में लगा किसके रहें तरहें यहिए जsecond based होगा निए उतराखंड प्लस जी का हैग्या है लावा कुछ नहीं आगी आपको second step लिखना है ठीक है पर्थम चलाण में आपने प्री का pattern लिखा होगा प्री में क्या क्या आना है second step आपका लिखना है main से का चलाण main से में तीन paper होने है पहला paper GS का जिसमें GS plus उत्राखन MCQ के आधार पे रहती वो ही उसका syllabus है आज तक चेंज नहीं हो है आगे चेंज होपफुली की नहीं होगा यही उसका pattern है जो general exam होता आरो यारो का उसके बाद दूसरा paper उसमें हिंदी drafting का होता है वो रहता है आपका 100 नंबर का ठीक है book source अभी बताऊंगा उसमें 4-5 question letter writing के आते हैं और 20 नंबर की उसमें word meaning आती 10 हिं हिंदी से English में translation और 10 का English से Hindi में मतलब वो word meaning 10 हिंदी के English में लिखने होंगे और 10 English से Hindi में दिये होंगे 15-15 कुछ ऐसे दिये होंगे आपको कोई भी 10 सेलेक्ट करने होंगे हिंदी से English लिखने के लिए और कोई 10 आपको English से Hindi वो कौन से termology रहती कौन से word meaning रहती है वो मैं कराऊंगा फिकर लेनी करने की कोई जरुबत नहीं जितने में आपको word meaning कराऊंगा बीस में से 15-17-18 पहुंच जाओगे आप उतने से अगर आप लोग उसको याद कर पाते हैं तो ठीक है दूसरा दिहिंदी के paper के बाद तीसरा paper आपका रहता है essay writing का तीन essay आपको लिखने होते हैं निबंद लिखन सो नंबर का paper होता है तीन essay writing उसका syllabus दिया होता है कि यह syllabus के topic है इसमें से आपको essay आएगा और उसी के इर्दगिर्द ऐसे आता है और मैं आपको बता दूँगा बहुत अच्छे से कि essay writing कैसे तैयार करोगे क्या करोगे वो बात की बात है ठीक है जब आपका में से complete हो जाता है तो 4-5 मेहने 5-6 मेहने के बाद आपका में से का result आता है उसके बाद आपके एक typing test होता है ठीक है क्या होता है typing test होता है जिस पर basically हिंदी typing पास है नहीं तो English typing आपका सिर्फ किसके लिए दिया था weightage मतलब कभी equal marks आगे तो English typing जिस ने किये तो उसको select करते हैं वो compulsory नहीं है ठीक है अब वो जो हिंदी typing है उसकी speed मात्र 4000 keyword होती है तो आपको बहुत ज़्यादा टैंसे लेने की जरुबत नहीं है typing आप कब करोगे जब आप मेंसे का exam दे चुके होगे यानि आपके पास इतना समय मिलता है मेंसे एक्जाम देने के बाद कि आप उसके बाद typing करोगे और typing के लिए कब होता है typing मेंसे के रिजल्ट के बाद कई बत्सकों confusion रहता है कि क्या sir typing मेंसे के साथ साथी होगा या अलग से वह मेंसे का result out होता है उसमें जो selected candidate है उसमें एक typing test होता है 4000 keywords उसमें बहुत slow speed है वो मैं आपको बता दूँगा कैसे करना है कौन से software से करना है कैसे उसको आप लोग करोगे बहुत हलका मतलब जिसे उंगली से type करके होता है ऐसे ऐसे चारज जान ऐसे बन जाता ह हिंदी मगर एक बार आप एक से ड लेने की जर्बती नहीं है अभी तक टैंसल लेने की जर्बता है कि में से की जर करना ठीक है उसके बाद आपका 100 नंबर का एक computer practical होगा वो साथ ही होगा typing और वो साथ ही होते हैं ठीक है वो अलग अलग नहीं होते हैं वो दो चीज़ें एक साथ होगी typing plus computer practical वो 100 marks का एक paper होग उसमें यह सब लेको इसको bold करो इसको italic करो इसका print out निकालो को जैसे practical करना होगा बहुत हलकी चीज़ है वो सब हो जाएगा मेंस के exam के बात के बात है उसका अभी टैंसल लेना ही नहीं है मैंतला अभी भूल जाओ कि वो भी होता है और इससे डरने की जर्वत नहीं सबसे ह और सिर्फ आपका क्या है क्वालिफाइंग नेचर का है अगर आप यह क्वालिफाइं कर जाते तो 300 नमर जो आपका मेंस हुआ है इसके आधार पर आपकी मेरिट बनती है फाइनल और इसी आधार पर अब रहता है सर बुक सेलेक्शन क्या हो ठीक है प्री से सुरू करते हैं क्यों पढ़नी क्योंकि मेंस में आपका पहला पेपर 100 नमर का जीएस ही है और जीएस नहीं पढ़ोगे तो मेंस लेड़ वेगा क्योंकि हिंदी और ऐसे से बहुत ज़्यादा फरक नहीं बढ़ने आला है ऐसे राइटिंग में लगभेक एब्रेज मार्क से लेके आते हैं क कोई 60 लाएगा कोई 65 कोई 40 कोई 30 कोई 70 इसी प्रकार से आएंगे निकलने वाले बच्चों के ठीक है हिंदी रटे रटाए कुशन है अब तो कॉंपेटिशन इतना बढ़ गया क्योंकि हिंदी का पेपर तो आपको मैं ही कराऊंगा 100 नमबर तो वही मैंने कराने घर बैठे आपकी हिंदी 100 नमबर तहीं रजाएगे तो सभी बच्चे उसी चाइब कपड़ेंगे तो हिंदी भी बहुत ज्यादा डिफ्रेंस नहीं करेट करने वारी करेगा तो सब जी एस ठीक है जी एस ही बंटा धार कर सकता है या तो बरबात कर देगा या आबात कर देगा तो जी प्री में भी जी एस है में में भी जी एस है प्री में लगभग आपकी जो जी एस आती है 80 से 85 मार्ग सके आईगी और उत्राखन 30 से 35 मार्ग सकी मार्ग 30 नमबर की रिजनी वैसे ही में लगभग 80 नमबर की जी एस आती है 20 नमबर की लगभग उत्राखन आईगी लगभग ठीक है तो pre का जो pattern है और main से का जो pattern है उसके आधार पर हम लोग gs देखते हैं और ध्यान रखना triple c की आवस्चता नहीं है ठीक है फिलहाल तक triple c की कोई आवस्चता नहीं होती है कभी भी आज तक UKPSC ने जो ROE RO कराया है सचीवालय और UKPSC के लिए उसमें triple c certificate की जरूरत नहीं पारी है तो ध्यान रखना triple c की कोई भी जरूरत उसमें नहीं होती है अब देखना pre में आप बैठते हो आपको पता है कि qualify करना है तो मैंने हमेशा कहा है pre और mains का GS RO का थोड़ा सा depth में पूछता है ताकि आपका mains में selection हो और आप merit माएं तो मैं आप लोग उसे request करूँगा GS के लिए घटना चक्रे लेना GS पुनाव लोकन करके घटना चक्रे आती है अलग-अलग subject के लिने और एक साथ मत लेके आना dump मत करते ना पहले history लेलो जैसे ही वो complete होती geography लेलो वो complete होती economy लेलो वो complete होती है polity लेलो वो complete होती तो environment चाहो तो लेलो वरना ही चार sufficient है ठीक है कोई जर्वत नहीं परिक्ष्यावाणी और विंसर इयर बुक के अलावा कुछ पढ़ने की अगर आप मेरे चाहत नहीं जिला स्रीज और इंडिविज्वाण टॉपिक और उत्राखन हिस्टी पढ़ने तो काफी है इसके साथ एक परिक्ष्यावाणी पढ़नी है तीस नमबर की रिज़निंग मैच से अचहे जिस बच्के की रिज़निग मैच से अच्छे उसको तो कोई दिखक यह जिसकी नहीं है बेसिक क्वेश्चन करके जाना कलेंडर घड़ी बगरा जितना आपसे आपाता है बहुत पैनिक लेने की जरुवत नहीं है वो मैं करा दूँगा जब बिग्यपति आएगी रिजनिंग के में में टॉपिक आपको करा दूँगा ठीक अब आता है सेकंड पेपर हिंदी हिंदी ड्राफ्टिंग का पेपर है वो टॉपिक सेलेबर्स के जो है रटे रटाई टॉपिक है वहीं से कुछन आता है लोवर PCS का मैं आपको आजकर हिंदी ड्राफ्टिंग कराता हूँ अभी तो मैं रोका है क्योंकि पेपर बहुत लेट है अगस्तम है बच्चों का अपरेल में PCS का प्री है तो मैंने तब तक रोका हुआ है क्योंकि कई लोग PCS प्री से फिरी होके में से की तैयारी करेंगे मतलो आधित्य पूबलिगिश्ण नाम से हिंदी संभवत अदित्य पूबलिगेश्ण है कुछ है मुझह पूबलिगेशन याद नहीं हिंदी संभभ्यवत नहीं मिलेगी तो मैं आपको टेलीग्राम अगर मारेम भीज़ूंगा तीसरा पेपर है था आपका किसका essay writing का essay writing के लिए essay spectrum लेलो यानि निवंद की spectrum लेलो पत्री पत्री आती है या दृष्टी की निवंद लेलो या कोई भी निवंद की किताब लेलो जिसमें आपके index दिया होगा कोई disaster से topic महिला से सकती करा या कैसे होगा इसके साथ-साथ आपको अख़बार पढ़ने है बाकि लिखना कैसे होगा तैयारी कैसे करनी होगी यह तो विग्याती आने के बाद ही मैं बता पाऊँगा आपके लिए इतना काफी है यानि कोई triple C की जरुबत नहीं है आपको normal आप graduate होने चाहिए GS के लिए मैंने आपको book बता दी है Hindi drafting मैं कराऊँगा तब तक घरदे बाहरी की है तो वो ले लिजिए नहीं है तो Hindi संक्षेपन के लिए लिजिए second paper आपका essay त्यार हो जाएगा तीसरे paper हिंदी essay writing का है उसके लिए आप अभी से अख़बार बढ़ना चुरू कर दीजिए ऐसे की spectrum ले लिजिए आप एक निवन्द spectrum करके आती है दरिष्टी IS की आप निवन्द की ले लिजिए इतना आपका sufficient होगा ठीक है बाकि typing और typing के सांसा जो computer practical है पैनिक दिमाग से हटा दीजिए उसकी जरुवत ही नहीं है जब तक आपका main security नहीं हो जाता है तब तक की कोई टैंसल लेने की जरुवत नहीं है hopefully ये बात आपकी समझ आई होगी इसके अलावा कभी कुछ नहीं बताने अलावारो के पिपित में तक की बिग्यवति नहीं आती है इसको सुन लो इसको नोट कर लो इसी से आपका क्या होगा काम बनेगा अपना ध्यान रखिए